नमस्कार दोस्तों, कैसे सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार फिर से स्वागत करते हैं UP Board Hindi Medium के सबसे बड़े और सबसे ज्यादा विश्वसनीय और सबसे सटीक आपको जानकारी देने वाले सबसे बड़े चैनल पर। तो कैसे हैं सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास, बोले तो एक नंबर छक्का। प्रैक्टिकल की डेट पास आ रही है, बहुत नजदीक आने वाली है, एक महीना डेढ़ महीने बाद आपका प्रैक्टिकल होने वाला है। और प्रैक्टिकल का 30 नंबर आप अपने हाथ में करना चाहते हो तो एक बात, कुछ बातें हैं, कुछ टिप्स हैं जो कि बहुत मिनिमम टाइम में आपको बताया जाएगा और बहुत आसानी से अगर उसको आप फॉलो करोगे तो मैं इस बात की गारंटी दे सकता हूं कि 30 में 30 नंबर आराम से आपको मिल जाएगा सर। और उसके बाद आपको मैं सीधा आपको यहाँ पे वेबसाइट खोल के दिखाऊंगा कि जो हमारा सिलेबस है UP Board Hindi Medium का, उस या UP Board Hindi Medium और UP Board इंग्लिश मीडियम का सेम सिलेबस है, सीबीएसई बोर्ड का सिलेबस भी सेम ही होता है। अब मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा, प्रैक्टिकल में क्या-क्या चीज मायने रखती है ये बात मैं तुमको बताता हूं। देखो, प्रैक्टिकल का 30 नंबर, 30 नंबर में 15 नंबर जो होता है वो 15 नंबर आपका जो प्रैक्टिकल बाहर से लेने वाले आते हैं उन पर डिपेंड करता है। और 15 नंबर अगर आप अच्छे से स्कूल के जो टीचर्स हैं उनको बना के अपनी अटेंडेंस होती है, कुछ आपका फाइल वगैरह होता है और कुछ आपका बिहेवियर होता है, अगर इस अच्छा होता है तो आराम से आपको यहाँ पे 30 नंबर मिल जाते हैं। बात आएगी सर क्या होता है प्रैक्टिकल के अंदर। देखो मैं एक बहुत मिनिमम टाइम में तुमको कुछ बताना चाहता हूँ, सुनो। प्रैक्टिकल जो होता है बच्चा वो सबसे बड़ा डिपेंड होता है, अगर तुमसे, मेरी बात को सुनना, मैं जो कह रहा हूं डिटेल में सोचना, अगर तुमसे प्रैक्टिकल के पहले पैसा मांगा जाए तो इस बात से आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा कि आपको 30 में 30 नंबर नहीं मिलेंगे। समझ गए मेरी बातें? क्योंकि अगर बाहर से कोई आ रहा है, कोई भी वाइवा लेने आ रहा है, कोई भी, अ, टीचर आ रहा है अगर आपका वाइवा लेने, तो अगर आपके स्कूल में हो सकता है पहले बता दिया जाए कि आपका 100 रुपये, 200 रुपये, 500 रुपये, 1000 रुपये जो भी लिया जाए, अगर मांगा जा रहा है तो इस बात को समझ लेना कि आपको प्रैक्टिकल में पूरे नंबर मिलने वाले हैं। दूसरी बात क्या होती है सर? दूसरी बात होती है सर आपके पास फाइल, फाइल को कैसे बनाई जाएगी सुनो ध्यान से। फाइल को बनाने के लिए एक सिंपल मेथड है। आपके स्कूल में पुराने साल की फाइल रखी होगी, पिछले ईयर्स की, जो बच्चे आपके बड़े भाई बहन रहे होंगे, स्कूल में पढ़ रहे होंगे, उन्हीं की फाइल से आपको देखकर वो फाइल लिखवाएंगे, पहला पॉइंट। लेकिन इसमें एक सबसे ज्यादा बेहद इंपॉर्टेंट चीज है, कभी-कभी आउट ऑफ सिलेबस भी चीजें लिखवा देते हैं जिससे आपको भुगतना पड़ जाएगा। उसके लिए तुम्हें सिलेबस का पता होना बहुत जरूरी है।
दूसरी सबसे बड़ी बात होती है किस नंबर पे, किस चीज पे कितना नंबर हमें मिलता है, वो हमसे पूछेगा क्या, प्रोजेक्ट फाइल में बनाए क्या। देखो प्रोजेक्ट फाइल में बनाने के लिए मैं कुछ टॉपिक्स तुम्हें बता रहा हूं, जैसे डेनियल सेल बना लो, विद्युत अपघटनीय सेल बना लो। जिस चीज को आप चार्ट में बनाना जितना अच्छा सुशोभित कर सकोगे, जितना अच्छा सजा के, जितना एग्जैक्टली बनाओगे, उतने अच्छे नंबर। लेकिन यही काम नहीं रुकेगा, जितना ज्यादा आप अच्छा से उसका फिगर बनाओगे उसके बारे में उतना अच्छा जानकारी होनी चाहिए आपको। ये सारे सब्जेक्ट के साइज है, ये सारे सब्जेक्ट का ऐसा ही फंडामेंटल होता है जो फाइल में बनी हो। दूसरी चीज है, आपके स्कूल में अगर एक्सपेरिमेंट कराया जाता होगा अभी से, ध्यान से सुनना मेरी बात को, अगर आपके स्कूल में अभी से एक्सपेरिमेंट कराया जाता होगा तो इस बात को ध्यान दे लीजिएगा कि वो आपसे एक्सपेरिमेंट के क्वेश्चन उठाएंगे। लेकिन जितना भी स्कूल है, मैं UP Board Hindi Medium के या कहीं के स्कूल हो, मैं जितनी बात कर रहा हूं मेरी बात को बहुत ध्यान सुनो, अगर वो एक्सपेरिमेंट नहीं करवा रहे हैं, अगर वो एक्सपेरिमेंट अभी से नहीं करवाए हैं, कोई नहीं करवा रहे हैं, तो इस बात का तुम हमसे गारंटी ले लो, एक्सपेरिमेंट का क्वेश्चन तुमसे नहीं पूछेंगे, क्योंकि आप वहां सीधा बोल देना कि हमारे स्कूल में प्रैक्टिकल कराया गया ही नहीं है। जो एक दो प्रैक्टिकल करा के छोड़ देते हैं, हो सकता है टाइट्रेशन करवा दें, किसी का फंक्शनल ग्रुप होता है, मुक्त मूलक ज्ञात करना दिखा दें, अलग-अलग तरीके के कंसेप्ट होते हैं। लेकिन अगर तुम्हारे स्कूल में करवाया जा रहा है तो सीधा, नहीं करवाया जा रहा है तो सीधा बोल देना कि करवाया ही नहीं गया है। लेकिन अगर तुमसे पैसा पहले लिया गया है तो इस बात की आप गारंटी लीजिएगा और इस बात को आप सोच लीजिएगा कि आपको तीस में तीस मिल जाएंगे। अब मैं तुमको बताता हूं सिलेबस, सीधा आपको मैं यहाँ पे वेबसाइट पे ही लेके चलता हूं, ध्यान से सुनना। आपका सिलेबस जो है, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, आपके सिलेबस प्रैक्टिकल में क्या है इसको थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं हम। देखो सबसे पहली चीज तो हमारे पास यहाँ पे बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करना, साफ समझ में आ जाएगा। देखो प्रोजेक्ट के अंदर क्या क्या है इस पर थोड़ा सा हम काम करेंगे। देखो यहाँ पे देखो दिख रहा होगा तुम्हें, हाँ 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 एक मिनट बस एक मिनट है, थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं ताकि किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत ना हो। ठीक है बच्चा, चलो अब तुम्हें मैं दिखाता हूं प्रैक्टिकल प्रयोगात्मक परीक्षा। यहाँ पे देख लो, ध्यान दिखाई दे रहा है सबको साफ साफ, थोड़ा जूम कर देता हूं, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो सुनो ध्यान से, थोड़ा बड़ा हो गया। ये है तुम्हारा प्रयोगात्मक परीक्षा। अब प्रयोगात्मक परीक्षा में देखो ध्यान से, गुणात्मक विश्लेषण सरल लवण, मतलब यहाँ पे जो लवण होता है जिसको बोलते हो आप साल्ट एनालिसिस इंग्लिश में बोला जाता है, लवण का परीक्षण का क्रिस्टलीकरण जो होता है किया जाता है। अगर वो एक्सपेरिमेंट तुम्हारे स्कूल में करवाए होंगे तो उसका तुम्हें चार अंक मिलता है अगर क्वेश्चन होगा तो। आयतनीय विश्लेषण, किसी का आयतन निकालना है, मोलारिटी निकालनी है, मोलारिटी निकला निकालनी है, उसके लिए भी तुमको यहाँ पे सरल अनुपालन में चार नंबर मिलता है। लेकिन मैं इस बात की गारंटी देके बोल सकता हूं कि 90% स्कूलों में यह करवाया ही नहीं जाता है। इसके लिए आप बेफिक्र रहो, इसका नंबर तो तुम्हें बिना कुछ करे मिल जाएगा।
विषय वस्तु आधारित प्रयोग, विषय जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो, जो भी हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, उसके आधार पे जो प्रयोग किया गया होगा उस पर तीन नंबर। मौखिक परीक्षा, जो तुमसे मुंह से पूछते हैं कि ये क्या चीज है, जैसे तुमने चार्ट में बनाया है, उससे तुमसे मुंह में पूछा गया कि मुंह से पूछा गया कि ये क्या है, तो उसमें अगर तुम बता लेते हो तो उसका तुम्हें क्या मिलेगा, चार नंबर। तो क्या हम नहीं बता पाएंगे, ये वो लोग हैं जो बाहर से आते हैं पंद्रह नंबर के लिए, तो क्या अगर हम नहीं बता पाएंगे तो नंबर नहीं मिलेगा? मैं फिर से दोहरा दूं इस बात को, अगर वो पैसा लिए हैं या स्कूल वाले पैसा लिए हैं तो तुम्हें नंबर दे के जाएंगे, तो पंद्रह नंबर तो तुम्हें दे के जाएंगे, क्योंकि वो पंद्रह नंबर देने ही आते हैं, तीस नंबर का ही होता है। तो ये बात का हमेशा, और एक बात ध्यान, जब वो आएंगे ना प्रैक्टिकल वाइवा करवाने, तो उनके पास एक कागज होगा, उस कागज पे A B, A B one, A B two ऐसा फंडामेंटल लिखा होगा, उसी पे वो चढ़ाते हैं चीजों को। जो लेकर वहां से लिख कर जाएंगे वही ये स्कूल में दे के जाएंगे, और जो नंबर वो लिख कर जाएंगे वही तुम्हें प्रैक्टिकल में मिलेगा। इस बात का भी ध्यान दीजिएगा। यहां से अगर तुम्हें कोई स्कूल वाला टॉर्चर कर रहा है, क्या कोई चीजें टॉर्चर कर रही है, क्योंकि स्कूल वाले डायरेक्ट वहां पे नंबर देने नहीं जाते हैं, नंबर वो आते हैं वाइबा एक फाइल में लिख के जाते हैं और वही जाके तुम्हारे वहां पे आगे चल के चढ़ता है। समझ गए मेरी बातें? जी सर। आगे बढ़ लो यहाँ पे। अब यहाँ पे आंतरिक मूल्यांकन का क्या मान है, ये तुम्हारे स्कूल के फंडामेंटल है। सुनो, प्रोजेक्ट एवं मौखिक, प्रोजेक्ट में क्या बनाए हो और मौखिक जो तुम्हारे यहाँ क्या होता है। उसके बाद कक्षा रिकॉर्ड, आपकी अटेंडेंस कितनी है, तो क्या कक्षा रिकॉर्ड हमारा अगर सही नहीं होगा तो कुछ मुझे नंबर नहीं मिलेगा? फिर मैं बोल दूं, पैसा दिए हो तो सब मिलेगा और बिना पैसा लिए वो काम करेंगे नहीं, मैं इस बात को हमेशा बता देता हूं। तो ये तुमको इसमें से आठ नंबर मिल गया, चार नंबर मिल गया यहाँ पे तुम्हें। ध्यान से कक्षा रिकॉर्ड, विषय वस्तु आधारित प्रयोग, सेम चीज है, विषय वस्तु आधारित प्रयोग, यहाँ पे विषय वस्तु आधारित जो तुम्हारे यहाँ के टीचर होंगे, जो भी चीजें होंगी, या हो सकता है बाहर वाले ही टीचर और तुम्हारे स्कूल के टीचर दोनों साथ में ही बैठे हैं, क्वेश्चन करेंगे, जो मिलेगा उसका यहाँ पे तीन नंबर फिर से जुड़ करेगा, टोटल पंद्रह ये जुड़ा, पंद्रह ये जुड़ा, इसका तीस। अब मैं बताता हूँ एक एवरेज तुम्हें तीस नंबर का प्रैक्टिकल। मैं इस बात को कंठस्थ कर दूं, कंफर्म कर दे रहा हूं कि तुम्हें जो तीस नंबर वो देने वाले हैं, एक नंबर या दो नंबर वो काटेंगे अगर तुम्हारी उनसे नहीं पटती है, स्कूल के टीचर से तुम्हारी नहीं पटती है। हो सकता है तुम बीमारी के कारण स्कूल नहीं जा पा रहे हो, हो सकता है तुम घर में ही पढ़ाई कर रहे हो, स्कूल नहीं जा पा रहे हो, तब भी वो एक या दो नंबर से ज्यादा तुम्हारा नहीं काट सकते हैं। इस बात को आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये है प्रैक्टिकल का पूरा फंडामेंटल। अब तुम्हारे स्कूल में प्रैक्टिकल कराया जाता है कि नहीं कराया जाता है, आप कमेंट में बताइए, उसके बाद मैं अगली वीडियो आपके लिए लेकर आऊंगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।